हेलो एवरीवन, आज के library एंड Information Science के इस वीडियो में हम लोग आपके सामने एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि आपके Exam के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है और आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। और इसके अंदर हम लोग जो डिस्कस करने जा रहे हैं इस वीडियो में वो है Knowledge Organization के बारे में, यानी ज्ञान संगठन से हम लोग क्या समझते हैं। कुछ क्वेश्चंस जो हैं हम लोग Knowledge Organization के ऊपर करेंगे और कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो कि आपके Exam के पॉइंट ऑफ व्यू से Knowledge Organization के लिए इंपॉर्टेंट है उनको भी हम लोग जो है डिस्कस करेंगे। तो ये वीडियो को आप एंड तक देखिएगा और अगर अभी तक आपने BSI Academy channel को सब्सक्राइब नहीं किया है, subscribe this channel, like this video and share this video. तो आज जो हम लोग जो डिस्कस करने से पहले मैं आपको ये बता देता हूं कि ये Knowledge Organization जो है ऐसे कैंडिडेट जो कि UGC NET exam, SET exam, SLET exam, KVS, DSSSB, EMRS, NVS या फिर अपने State Level के librarian post के लिए या फिर आप Assistant Professor की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उन सभी कैंडिडेट्स के लिए यह वीडियो हेल्पफुल होने जा रहा है, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। अब बात आती है कि हमारा जो डिस्कशन है किन टॉपिक्स पर रहेगा, किन पॉइंट्स पर रहेगा, वो मैं आपको बता देता हूं। तो हम लोग जो डिस्कस करेंगे वो करेंगे what is Knowledge Organization, Knowledge Organization क्या है, what is library classification, what are the core concepts of library classification systems and what are the important topics of Knowledge Organization. तो देखिए Knowledge Organization जो है ये आपका library एंड Information Science का एक इंपॉर्टेंट, एक तरह से बोला जाए कि चैप्टर कह सकते हैं आप, इसे यूनिट कह सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट है, इसको मिस मत कीजिएगा। तो जिसे हम लोग जो है, अगर हम लोग डिस्कशन की बात करें, विचार विमर्श की बात करें, तो ज्ञान संगठन क्या है, पुस्तकालय वर्गीकरण का मतलब हम लोग क्या समझते हैं, पुस्तकालय वर्गीकरण प्रणाली की कौन-कौन सी ऐसी मुख्य अवधारणाएं हैं, कौन-कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं जो आपको समझने जरूरी हैं, क्योंकि उनके बिना अगर आप पढ़ के जाएंगे Exam के अंदर तो कहीं ना कहीं आप अपने कुछ मार्क्स जो है गंवा देंगे। उनके ऊपर भी हम लोग जो है डिस्कस करेंगे। और ज्ञान संगठन के कौन-कौन से ऐसे महत्वपूर्ण विषय हैं जो आपको पढ़ने हैं अपने Exam के पॉइंट ऑफ व्यू से, इसके ऊपर हम लोग जो है आज आपके साथ डिटेल में डिस्कस करेंगे। और ये जो डिटेल है एक्चुअली में केवल उनकी बाउंड्रीज को टच करेगा, क्योंकि डिटेल का मतलब मेरा कहने से आपको है कि 20 से 25 मिनट का ये वीडियो जो है आपके सामने रखा जाएगा। तो पहला क्वेश्चन हमारे सामने आता है, what is Knowledge Organization, ज्ञान संगठन क्या है, ये हम लोग डिस्कस करते हैं। तो देखिए नॉलेज एंड Organization यानी नॉलेज जो कि एक ऑर्गेनाइज फॉर्म के अंदर है उससे हम लोग जो है Knowledge Organization कह सकते हैं। एक बहुत लेमैन टर्म में मैंने आपको बताया है, बट इसकी अगर परिभाषा को देख, देख, देखा जाए तो Knowledge Organization is all about activities of document, document description, indexing and classification performed in libraries, database, archives etcetera. तो Knowledge Organization का मतलब केवल मतलब एक तरह से हमारे ज्ञान संगठन, यानी ज्ञान को गठन करना, संगठन करना, यानी अपनी जितनी भी नॉलेज, देखिए नॉलेज एंड Information दोनों में बहुत ज्यादा अंतर होता है। अगर आपसे मैं बोलूं किसी भी तरह के एक, अगर मैं आपको फैक्ट्स बताता हूं तो वो आपके लिए केवल Information है, पर बहुत सारी Information को जब हम लोग जो है एकत्रित करके एक किसी document में रख देते हैं और उस document की प्रॉपर वे में indexing कर देते हैं और उसे फिर प्रॉपर वे में क्लासिफाई कर देते हैं कि Library के अंदर या कहीं पर इसको हम लोग जो है उसे उसके प्रॉपर स्थान पर रख देंगे, तो जाकर हम लोग जो है Knowledge Organization का गठन करते हैं। तो Knowledge Organization से पहले आपको समझने पड़ेंगे कि एक तो document का description, यानी आपने कोई आर्टिकल लिखा, आर्टिकल में आपने किसी भी एक चीज का, एक्टिविटी का एक विवरण लिखा, आपने मान के चलिए आपने कोई एक लेख लिखा, आप किसी के बारे में बताना चाहते हैं, तो आपने document में उसके बारे में लिखा। अब उस document को दूसरों तक पहुँचाने के लिए मुझे उसे एक प्रॉपर प्लेस में रखना पड़ेगा, यानी उसकी indexing करनी पड़ेगी, यानी कौन-कौन से उसके अंदर कीवर्ड्स आए हैं, कीवर्ड्स आए हैं, ये हम लोग कहते हैं इसमें indexing करने के लिए। और फिर उस document को मुझे एक प्रॉपर classification करना पड़ेगा कि भाई ये जो document है वो किसके बारे में है, क्या ये साइंस के बारे में है, क्या ये मैथमेटिक्स के बारे में है, एक केमिस्ट्री के बारे में है, और उसमें भी अगर मैं मैथमेटिक्स के ऊपर लिख रहा हूं तो मैथमेटिक्स के अंदर भी किस टॉपिक के ऊपर है, एरिया के बारे में है, या फिर इंटीग्रेशन के बारे में है, या फिर मेंसुरेशन के बारे में। और फिर हम लोग जो है उस पर्टिकुलर, जब हमने ये सारी एक्टिविटी कर ली तो ये एक्टिविटी को हम लोग libraries के अंदर भी परफॉर्म कर सकते हैं, database के अंदर भी कर सकते हो। archive, archive का मतलब होता है कि कुछ ऐसे पुराने दस्तावेज, डॉक्यूमेंट्स। तो ये Knowledge Organization के अंदर ये सारी एक्टिविटी जो है आपके सामने होती हैं, है ना। अब इसी के अंदर ये जो Knowledge Organization की जितनी भी एक्टिविटी हैं ये परफॉर्म की जाती हैं by the librarian, by the archivist और सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट। और इसके अंदर हम लोग जो हैं computer एल्गोरिथम का की सहायता ले सकते हैं, क्योंकि आजकल जितने भी डॉक्यूमेंट्स हम लोग प्रिपेयर कर रहे हैं अब उनको एक एक करके हम लोग खुद ही रखना लगेंगे तो काफी एक तरह से प्रॉब्लम हो जाएगी। तो वर्चुअल libraries के अंदर जो है मैनुअल वर्क ना किया जाकर computer एल्गोरिथम के द्वारा ये सारा कार्य किया जाता है। तो यहाँ पर Knowledge Organization, देखिए मैं फिर से बता रहा हूँ, Knowledge Organization का जो टर्म है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें कुछ एक्टिविटीज आती हैं, उन एक्टिविटीज के अंदर हम उनको कहाँ पे परफॉर्म कर रहे हैं ये आते हैं, और उन एक्टिविटीज को कौन परफॉर्म कर रहा है ये आता है, और किसकी सहायता से कर रहे हैं ये आता है।
तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स को के साथ साथ ये सारे जो पॉइंट्स हैं, ये कीवर्ड्स जो हैं, यानी document description, indexing, classification, librarian, archivist, subject specialist, libraries, database, archives and computer algorithm, ये सारे कीवर्ड जो हैं मैंने एक आप, एक सा, आपके सामने ये प्रस्तुत किए हैं। अब आती है नेक्स्ट बात कि जो Knowledge Organization के अंदर हम लोग जो करते हैं वो कैसे करते हैं। तो ये जो Knowledge Organization में जितनी भी एक्टिविटीज हैं, these activities are performed by the library and information professionals, and these professionals apply the new technology and standards to do all these things. यानी जो library एंड Information के जो प्रोफेशनल्स होते हैं वो नई जो तकनीक है उन नई तकनीकों का यूज करते हुए, इन सभी technology का यूज करते हुए इन्हें प्रॉपर वे में स्टैंडर्ड फॉर्म में इनको करते हैं। तो that is the meaning of Knowledge Organization. Okay, इसके अलावा ये तो था केवल लाइब्रेरी Knowledge Organization के बारे में। अब बात आती है कि अल्टीमेटली Knowledge Organization से हम लोग जो परफॉर्म करते हैं तो हमें एक तरह का क्या मिलता है। तो हम कुल मिलाकर कह सकते हैं कि हम एक तरह का लाइब्रेरी के अंदर एक classification यानी वर्गीकरण कर रहे हैं। तो अब बात आती है कि व्हाट इज library classification, ये पुस्तकालय वर्गीकरण क्या है। यानी आपने देखा होगा कि आज आपने आप किसी पुस्तकालय में गए होंगे तो उस पुस्तकालय के अंदर नॉलेज मतलब एक तरह से लाइब्रेरी बुक्स के अंदर भी आपने डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस देखे होंगे। यानी मैथमेटिक्स की बुक यहाँ पर है, फिर फिजिक्स की बुक यहाँ पर है, केमिस्ट्री का सेक्शन अलग है, बायोलॉजी का सेक्शन अलग है, और database का सेक्शन अलग है, computer की बुक्स अलग रखी हैं, और इवन उनके अंदर भी उन्हें यूनिट वाइज टॉपिक वाइज हम लोगों ने फर्दर क्लासीफाई कर रखा है। तो ये जो classification हम लोगों ने करते हैं इसका मतलब क्या है, वो भी classification हम लोग केवल लाइब्रेरी के कंसर्ट में पढ़ेंगे। अब बात आती है library classification. So a library classification is a system of coding, assorting and organizing the documents, library material और any information according to their subject and allocating a call number to that information resources. अब देखिए यहां पर भी फर्दर बहुत सारे कीवर्ड्स आए हैं, तो कीवर्ड्स जानने बहुत जरूरी हैं। तो पहला टर्म आया है कि क्ला-, library classification जो है ना एक तरह का सिस्टम है। क्या है? एक तरह का पूरा का पूरा एक तरह की प्रणाली है जिसके अंदर हम लोग जो हैं coding के की हेल्प से assorting यानी कोड उन, उन कोड यानी देखिए आपने मान के चलिए आपने कोई एक बुक रखी, अब वो बुक को हम लोग पहले एक कोड देंगे, फिर वो बुक के कोड के हिसाब से उसको हम लोग जो है सॉर्ट करेंगे। मतलब अब बहुत सारी बुक्स हो सकती हैं, जैसे मान के चलिए मैं एक Library की बुक की बात करता हूं, तो Library की बुक ना रखे, मान के चलिए किसी सब्जेक्ट की मान लेते हैं, एक मैथ्स की बुक की बात करते हैं, तो मैथ्स की बुक का एक, उस बुक का एक कोड होगा, उस बुक की कोड के हिसाब से, अब देखिए ऐसा तो है नहीं कि बुक की वो केवल उसी मैथमेटिक्स की केवल एक ही बुक होगी Library के अंदर, उस टॉपिक के अंदर भी, यानी उस पर्टिकुलर, मान, मान के चलिए हम लोग कैलकुलस की बुक की बात कर रहे हैं, तो कैलकुलस की बहुत सारी बुक्स हो सकती हैं, तो उनको एक प्रॉपर सॉर्टिंग करते हुए उन बुक्स को हमें ऑर्गेनाइज करना है। document मतलब बुक्स ही हो गया। अब वो जो बुक हो सकती है वो कोई भी Library का मटेरियल हो सकता है या कोई भी Information हो सकती है। तो देखिए Library के अंदर कोई भी अगर वस्तु या कोई भी चीज आएगी तो उसको हमें कोड करना पड़ेगा, उसको सॉर्ट करना पड़ेगा। सॉर्टिंग का मतलब क्या होता है? सॉर्टिंग का मतलब होता है क्रम में लगाना, क्रम में लगाना पड़ेगा और उसे ऑर्गेनाइज करना पड़ेगा अकॉर्डिंग टू their subject, यानी जिस सब्जेक्ट की है, और हर सब्जेक्ट को उसके कॉल नंबर से बुलाया जाता है। देखिए कॉल नंबर क्या होता है, तो कॉल नंबर का मतलब ये होता है कि एक तरह का कॉल नंबर जो होता है ना, एक तरह का अल्फा न्यूमेरिकल टर्म होता है, अल्फा न्यूमेरिकल टर्म होता है, यानी इसमें अल्फाबेट्स भी होते हैं, इसमें न्यूमेरिक, इसमें नंबर भी होते हैं। तो इसको हम लोग आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे आगे के वीडियोस में। तो कॉल नंबर हर सब्जेक्ट के का एक अपना कॉल नंबर होता है और उस सब्जेक्ट की पर्टिकुलर बुक के अंदर भी उसका भी एक, एक नंबर होता है, है ना, जो कि उसके अल्फाबेट के अकॉर्डिंग होता है। तो ये सारी चीजें जो है बहुत जरूरी है, इसी को हम लोग जो है Library Classification कहते हैं। तो library classification is a whole system of coding, assorting, organizing the document, library material और any other information according to their subject and allocating a call number to that information resources. Next question हमारे सामने आता है कि जो Library Classification हम लोग जो सिस्टम क्रिएट हम लोगों ने किया है, तो उसको समझने के लिए हमें किन किन कॉन्सेप्ट्स को समझना पड़ेगा, यानी पुस्तकालय वर्गीकरण की प्रणाली को समझने के लिए इसकी कौन-कौन सी ऐसी मुख्य धारणाएं, अवधारणाएं हैं जिनको समझना हमारे लिए बहुत ज़्यादा, अ, ज़रूरी हो जाता है। तो देखिए आपको इसे समझने के लिए कुछ टर्म्स हैं वो आपको समझना है, और वो टर्म्स का मैं आपको नाम बताता हूँ, उनको हम लोग डिस्कस जो है आगे वीडियो में करेंगे, जिसमें यूनिवर्स एंड एंटिटी। तो यूनिवर्स एंड एंटिटी का मतलब क्या है, ये वो वाला यूनिवर्स नहीं है, ये, आ, एक तरह का, आ, जो हम लोग जो ब्रह्मांड पढ़ते हैं वो वाला फिजिक्स वाला यूनिवर्स नहीं, संपूर्ण जिसे हम लोग कह सकते हैं। एंटिटी मतलब इकाई। इसी तरह से ग्रुप एंड क्लास का मतलब क्या है, यानी समूह और वर्ग का मतलब क्या है। एट्रीब्यूट्स एंड कैरेक्टरिस्टिक का मतलब क्या है, जिसे हम लोग हिंदी में तत्व या फिर विशेषताएं कह सकते हैं। काइंड्स ऑफ Library Classification, यानी पुस्तकालय वर्गीकरण के जो प्रकार हैं वो कितने प्रकार का होता है, classification ये पढ़ना है आपको। Then इसी के अंदर डिसिप्लिन्स एंड बेसिक सब्जेक्ट, यानी जो भी हम लोग जो है डिसिप्लिन मतलब यहाँ पे सब्जेक्ट हो गया या वो पर्टिकुलर टॉपिक हो गया, तो बेसिक सब्जेक्ट्स में आपस में क्या इनका आपस में रिलेशन है, है ना, वो पढ़नी है, वो देखनी है। इसके अलावा कैटेगरीज, फैसेट्स एंड आइसोलेट्स, यानी श्रेणियां, पहलू और शोध, इनमें आपस में क्या मतलब है इन दोनों, इन तीनों का। देन एरेज एंड चेन का मतलब क्या है, यानी सरणी, सारणी जिसे कह सकते हैं, और श्रृंखला। Schedules and classification, schedules and classification मतलब शेड्यूल फॉर classification, यानी वर्गीकरण की जो अनुसूचियां बनाते हैं हम लोग जो है वो क्या होती हैं। इसी के अंदर जो है जो classification सब्जेक्ट का जो हम लोग classification करते हैं अकॉर्डिंग टू देयर इंपॉर्टेंस, ये क्या है, विषयों के विषयों के जो हम लोग वर्गीकरण करते हैं कैसे करते हैं और किस संदर्भ में करते हैं, ये देखना आपको पढ़ना है। देन नोटेशंस का क्या मतलब होता है, यानी जो हम लोग जो अल्फा न्यूमेरिक जो टर्म्स लिखते हैं ना, ये जो हमारी जो, जो कॉल नंबर होता है, यानी या फिर किसी भी तरह की नोटेशंस होती हैं वो क्या होती हैं, ये डिस्कस करेंगे बाद में, और ये आपको पढ़ने भी हैं। अब स्टूडेंट्स BSI Academy के द्वारा library एंड Information Science के काफ़ी सारे जो कोर्स है, कोर्सेज हैं वो प्रोवाइड किए जाते हैं, जिसमें UGC NET course, SET का Exam का कोर्स, KVS, DSSSB, EMRS, NVS, या फिर आपके Assistant Professor के कोर्स, या फिर आपके पीएस एंट्रेंस Exam के कोर्स। इन कोर्सेज के लिए इनरोलमेंट के लिए आप हमारे WhatsApp नंबर पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। हमारा WhatsApp नंबर आपके स्क्रीन पे अवेलेबल है। ओके, और जितने भी कोर्स आपको BSI Academy द्वारा प्रोवाइड किए जाते हैं वो कम से कम फीस के अंदर जो है हम लोग आपको प्रोवाइड करते हैं। अब अगर अभी तक आपने इस BSI Academy चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, subscribe this channel, like this video and share this video. अब हम आते हैं अपने आज के सबसे लास्ट इंपॉर्टेंट डिस्कशन पर कि कौन-कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं Knowledge Organization के जो कि आपको अपने Exam के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ने हैं। ज्ञान संगठन के कौन-कौन से ऐसे महत्वपूर्ण विषय हैं। अब वो महत्वपूर्ण विषय जो है आप किसी भी Exam की प्रिपरेशन कर रहे हो, वो UGC NET हो, मतलब कुल मिलाकर आप librarian की तैयारी कर रहे हो, और ये सारे विषय जो है ना ये आपके इंटरव्यू में भी आपसे पूछे जा सकते हैं जब आप कहीं पर भी जॉब इंटरव्यू के लिए जाएंगे। तो इसमें आपको पढ़ना है यूनिवर्स ऑफ नॉलेज, यानी जो ये पूरे नॉलेज का जो संपूर्णता है, ये क्या मतलब है, इसका क्या अर्थ क्या है, यानी इसका नेचर क्या है, एट्रीब्यूट्स क्या है, यानी प्रकृति और गुण पढ़ने हैं आपको, नॉलेज के क्या नेचर है, एट्रीब्यूट्स है। Modes of formation of subjects, यानी जब भी हम लोग किसी विषय का गठन करते हैं ना, तो किसी भी सब्जेक्ट के अंदर हम लोग टॉपिक का कैसे डिसाइड करते हैं कि इस सब्जेक्ट के अंदर कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। जैसे केमिस्ट्री एंड फिजिक्स की बात करें तो फिजिक्स के अंदर हम लोग किन बातों का अध्ययन करते हैं और केमिस्ट्री के अंदर किन बातों का अध्ययन करते हैं, तो वो हमें समझ में आती है क्योंकि ये सब्जेक्ट जो है ये कोर सब्जेक्ट है, काफी समय से आ रहे हैं। बट अगर कोई सब्जेक्ट अभी हाल में ही उसका हम लोग गठन कर रहे हैं, तब जो है इस तरह की जो Information है वो बहुत जरूरी आती है। इसके अलावा Library Classification के अंदर आपको Library Classification का क्या कॉन्सेप्ट है ये पढ़ना है, इसकी डेफिनेशन क्या है, इसकी नीड क्या है, मतलब Library Classification हम लोग क्यों करते हैं, क्या इसकी आवश्यकता है, इसका पर्पस क्या है, इसका क्या प्रयोजन है, और देन आती है, बात आती है Knowledge Organization की। ये Knowledge Organization का मतलब क्या है, काफी हद तक मैं आपको बता चुका हूं। इसमें भी कुछ पॉइंट्स हैं, जैसे कैसे हम लोग जो है नॉलेज को classification में रखते हैं और इसमें कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट Theories हैं। Theories का मतलब है इन लोगों ने क्या-क्या सिद्धांत दिए हैं Knowledge Organization के बारे में, कैनन से क्या मतलब समझते हैं और कौन-कौन से मुख्य प्रिंसिपल्स हैं, नियम हैं Knowledge Organization को समझने के लिए, इसका आपको अध्ययन करना है। इसी के अंदर जो है सिंपल Knowledge Organization सिस्टम क्या है, यानी जिसे हम लोग शॉर्ट में एस के ओ एस कहते हैं। देन टैक्सोनॉमीज, वर्गीकरण का जो विज्ञान है, टैक्सोनॉमीज जो है वो क्या है, इसे पढ़ना है। फॉक्सोनॉमी, फॉक्सोनॉमी यानी फॉक्स से बनता है, यानी लोगों से बनाया फॉक्सोनॉमी। फॉक्सोनॉमी क्या है, क्या मतलब है, कौन कौन से अगेन कॉन्सेप्ट क्या है इसका। ट्रेंड्स इन classification, यानी वर्गीकरण का जो रुझान होता है, इसे हम लोग classification का जो ट्रेंड्स होता है क्या होता है, यह अध्ययन करना आपको। और सेंट्रलाइज एंड कोऑपरेटिव कैटलॉग, यानी केंद्रीकृत और सहकारी सूची। कैटलॉग मतलब होता है सूची, है ना, वो सूची कैसे गठित करना है आपको, सेंट्रलाइज या फिर कोऑपरेटिव कैटलॉग कैसे बनाते हैं ये देखेंगे। देन इसी के अंदर कैटलॉगिंग किसे कहते हैं, है ना। देखो import library and information science का अगर कोई प्रैक्टिकल चीज है ना, वो एक कैटलॉगिंग ही है, और कैटलॉगिंग को समझना अपने आप में एक बहुत बड़ा ट्रिकी है। इसके अलावा कैटलॉगिंग के अंदर कैनन का, का मतलब होता है, प्रिंसिपल क्या है, इसके सिद्धांत क्या है, और Library कैटलॉगिंग, कैटलॉगिंग कोड्स के अंदर जो है वो क्या क्या है। इसमें ट्रिपल सी, ट्रिपल सी का क्या मतलब है और ए ए सी आर सेकंड कौन क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, यानी एक तरह का पूरा प्रैक्टिकल वर्क है ये। इसी के अंदर Library कैटलॉगिंग से क्या समझते हैं, जिसमें इसका मतलब, अर्थ, इसकी क्या आवश्यकता पड़ती है और इसका पर्पस क्या है, ये तीनों चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा Library कैटलॉग्स का टाइप्स क्या है, प्रकार क्या है, है ना। अब Library classification सिस्टम की बात हो गई। अब इसकी कुछ स्कीम्स हैं। स्कीम का मतलब होता है कि जो भी हम लोग सब्जेक्ट का, उस किसी भी सब्जेक्ट को किसी भी classification के अंदर रखते हैं, तो पुस्तकालय वर्गीकरण में योजनाओं में इन विषयों का क्या, क्या, क्या मैपिंग होती है, यानी आपस में सब्जेक्ट जो है आपस में कैसे कोरिलेट करते हैं, ये भी है। और इसके अंदर डीडीसी, यूडीसी और डबल सी यानी सीसी पढ़ना है आपको। अब आती है बात कॉल नंबर की, यानी कॉल नंबर क्या है, कॉन्सेप्ट ऑफ कॉल नंबर क्या है, नंबर क्या है। अब इसमें भी नंबर के अंदर क्लास नंबर यानी वर्ग संख्या, बुक नंबर और कलेक्शन नंबर, ये तीन बातें आती हैं, क्लास नंबर, बुक नंबर और कलेक्शन नंबर। ये कॉल नंबर के तीनों को मिलाकर जो हमारा ये इस तरह की चीज बनती है, कॉल नंबर यानी वर्ग संख्या, बुक नंबर पुस्तक संख्या और कलेक्शन नंबर।
standards ऑफ बिब्लियोग्राफी, यानी बिब्लियोग्राफी जो होती है ना, बिब्लियोग्राफी यानी एक तरह का एक ऐसा अध्ययन जो कि Library की लिस्ट से रिलेटेड है। इसमें standards of bibliography record format and description, यानी जो भी हम लोग बिब्लियोग्राफी रेफरेंस में लिखते हैं उसका जो फॉर्मेट होता है वो फॉर्मेट होना पता होना चाहिए, क्या इसका description है ये भी पता होना चाहिए। Then इसमें आईएसबीटी है ना, then MARC 21, double C F, C C F, ये देखिए ये शॉर्ट फॉर्म में लेकर आया हूं मैं, इनके मीनिंग पता होनी चाहिए आपको। R D A, F R B R और बिब फ्रेम, ये क्या है और उनके क्या इसका यूज है बिब्लियोग्राफी के अंदर, ये standards हैं और इन standards का अपना खुद का फॉर्मेट भी है और हर फॉर्मेट का अपना यूज है। Then इसी के अंदर जो ये बिब्लियोग्राफी Information इंटरचेंज, देखिए हम लोग जब भी कोई Information का इंटरचेंज करते हैं, देखिए इंटरचेंज का मतलब ये होता है जब भी हम लोग computer algorithms के अंदर आपस में ये इंटरेक्ट करते हैं, देखिए हम लोग इंटरेक्ट केवल, केवल मानव द्वारा ही नहीं करते, बल्कि कुछ कैटलॉग, कुछ हमारी जो मशीन्स आपस में इंटर, Information का इंटरचेंज करती हैं, तो ये जो बिब्लियोग्राफी है, ये कोई Information है उसका जो फॉर्मेट है वो डिसाइड होता है और इसका स्टैंडर्ड को समझने में हमारी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है। इसमें I S O 2709, Z thirty nine point five zero और Z thirty nine point seven one क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपके Exam में अलग से दिए गए हैं। इसके अलावा मेटा डेटा standards कौन-कौन से हैं, मेटा डेटा standards का मतलब क्या है, इसमें Dublin core, MARC 21, M E T S MATS, MODS, ये बहुत जरूरी है। और इसके अलावा E A D, okay. Indexing system क्या है और indexing सिस्टम की टेक्निक कौन-कौन सी है, जैसे असाइन प्री कंडीशन ये क्या है, इसका मतलब क्या होता है, पोस्ट कोऑर्डिनेट सिस्टम क्या है और ड्राइव टाइटल बेस्ड क्या है। तो ये कुछ indexing सिस्टम है। मैंने indexing का मतलब होता है उनके विषयों के आधार पर उसका इंडेक्स करना। Then vocabulary control, यानी जो भी शब्दावली है उन सब्जेक्ट्स की या फिर उस पर्टिकुलर indexing सिस्टम की, वो क्या है ये पढ़नी है। एब्स्ट्रैक्टिंग, एब्स्ट्रैक्ट का मतलब क्या, उसका जो सार है हमारा, इसमें एब्स्ट्रैक्टिंग का मतलब क्या होता है, इसके क्या प्रकार होते हैं और क्या इसकी गाइडलाइन होती है, दिशा निर्देश। Then Information रिट्रीवल सिस्टम, जब भी हम लोग किसी Information को निकालते हैं, उसका रिट्रीव करते हैं, उसे हम लोग क्या समझते हैं, है ना, Information रिट्रीवल सिस्टम, इसके क्या फीचर्स हैं, क्या कंपोनेंट्स हैं और क्या मॉडल्स हैं, ये पढ़ने आपको। इसके अलावा इसका मूल्यांकन, इवैल्यूएशन कैसे करेंगे आप लोग, इवैल्यूएशन कैसे करेंगे किसी भी Information रिट्रीवल सिस्टम का, ये भी बहुत जरूरी है। तो शॉर्ट में मैंने आपको ये बताया कि Knowledge Organization के अंदर कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जो आपको पढ़ने हैं और Knowledge Organization और या फिर Library Classification से हम लोग जो है क्या समझते हैं। तो ये ब्रीफ में ये वीडियो आपके सामने प्रेजेंट किया हम लोगों ने, और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो भाई लाइक करना मत भूलिएगा, और अगर अभी तक आपने BSI Academy चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, subscribe this channel, like this video and share this video. और हमारे कोर्स के अंदर इनरोल करने के लिए आप हमारे WhatsApp पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा WhatsApp नंबर जो है आपके स्क्रीन पर अवेलेबल है। इसके अलावा किसी भी तरह का अगर कोई डाउट है ना तो वो भी आप हमें WhatsApp कर सकते हैं, हम डेफिनेटली आपको रिप्लाई करेंगे। इसके अलावा अगर आपको कोई भी डाउट है उसके बारे में पूछिएगा और Exam के पॉइंट ऑफ व्यू भी हमसे आप डिस्कस कर सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक के साथ। तब तक आप इस वीडियो को देखिएगा और अगर अभी तक आपने पहले वाले वीडियोस भी नहीं देखे ना उनको भी देख लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और सुनने के लिए हमें धन्यवाद। Thank you.